Hello friends, Naukari Gyan YouTube channel में आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के द्वारा जारी किए गए नए Result के बारे में। तो अभी कुछ समय पहले जो Result का ये नोटिस जो है जारी किया गया है और साथ में एक और नोटिस आया है, वो पब्लिक नोटिस के सेक्शन में है। तो इन दोनों नोटिसों के बारे में हम बात करने वाले हैं। तो जैसा आप देख रहे हैं, हम हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की ऑफिशियल वेबसाइट पर हैं। सबसे पहले हम Result के सेक्शन में जाना होगा हमें। तो वहाँ पर आपको जो है ये नोटिस जो आया है उसके बारे में जो है सारी डिटेल्स दी गई है। तो दोस्तों, आपको इस तरीके से जो है इंटरफेस नज़र आएगा। ये आप देख रहे हैं एडवर्टीजमेंट नंबर एक स्लैश दो हज़ार पंद्रह कैटेगरी नंबर एक के लिए जो है ये Result जारी किया गया है। Notice to candidates for scrutiny of documents for the post of staff nurse. तो स्टाफ नर्स के लिए डीवी यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए नोटिस जारी कर दिया गया है। आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करना होगा, उसके बाद ये आपके सामने जो है डाउनलोड हो जाएगा। जैसा आप देख रहे हैं, हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन का ये अनाउंसमेंट है, notice to candidates for scrutiny of documents for the post of staff nurse of health service Haryana against advertisement number एक स्लैश दो हज़ार पंद्रह कैटेगरी नंबर एक के लिए। ठीक है, तो ये टोटल जो पोस्ट थी वो 320 पोस्ट थी। जहाँ पर आप देखेंगे तो एडवर्टीजमेंट नंबर एक स्लैश दो हज़ार पंद्रह स्टाफ नर्स कैटेगरी नंबर एक तीन सौ बीस पोस्ट। तो जनरल की ये थी दो सौ उनतीस जनरल के लिए थी, प्लस इक्यानवे जो एसबीसी यानी कि स्पेशल बैकवर्ड क्लास के लिए जो है निर्धारित की गई थी ये पोस्ट। लेकिन Punjab and Haryana high court के आदेश के बाद जो एसबीसी यानी कि स्पेशल बैकवर्ड क्लास की वैकेंसियाँ थी वो जनरल कोटे से जो है भरी जाने वाली हैं। तो अब ये Result जो है जारी किया गया है। ठीक है, तो अभी ये टोटल जो वैकेंसियाँ हैं बढ़कर 320 हो गई हैं, जिनमें दो सौ उनतीस जनरल के लिए प्लस इक्यानवे जो एसबीसी की थी उनको भी जनरल में काउंट करके टोटल 320 पोस्ट जो है कर दी गई हैं। ये रोल नंबर यहाँ पर दिए गए हैं, आप इन्हें देख सकते हैं। ठीक है, अगर आपका इनमें रोल नंबर है तो आपको बहुत बधाई। अभी आगे बताया गया है कि the scrutiny of documents of above candidates will be held on पच्चीस चार दो हज़ार उन्नीस। तो आपका 25 अप्रैल 2019 को जो है ये जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का प्रोसेस है ये कंप्लीट होने वाला है। आपको सभी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स लेके आने हैं। एक आपके पास जो है सेल्फ अटेस्टेड कॉपी सभी डॉक्यूमेंट की आपके पास होनी चाहिए और साथ में अगर आपके पास एप्लीकेशन फॉर्म हो तो वो भी आपका सेल्फ अटेस्टेड होना चाहिए। ठीक है, आपके Admit card जो हैं वो बीस, बीस इक्कीस तारीख के आसपास जो आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर देखने को मिल सकते हैं। अभी आप देखेंगे तो ग्यारह चार दो हज़ार उन्नीस का ये Latest Update है। तो जो एम पी एच डब्ल्यू, माफ़ कीजिए, स्टाफ नर्स, स्टाफ नर्स के लिए जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने वाला है वो 25 अप्रैल को होगा। 320 पोस्ट है, रोल नंबर यहाँ पर दिए गए हैं, सारी चीज़ें यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो दोस्तों अभी चलते हैं दूसरे नोटिस की तरफ।
तो दोस्तों दूसरे नोटिस के लिए आपको जो है पब्लिक नोटिस के सेक्शन में जाना होगा। आप यहाँ पर जैसे ही क्लिक करते हैं आपके सामने जो है दूसरा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों ये आप देख रहे हैं notice to candidates regarding revised final answer key for the post of female constable GD। तो फीमेल कांस्टेबल जीडी के संदर्भ में ये नोटिस आया है, जिसकी एडवर्टीजमेंट नंबर तीन स्लैश दो हज़ार अठारह कैटेगरी नंबर दो थी। आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करना होगा, आपके सामने ये डाउनलोड हो जाएगा। तो दोस्तों ये जो है फाइनल आंसर की यानी कि रिवाइज आंसर की दी गई है। कुछ कैंडिडेट्स को जो है कुछ क्वेश्चनों में जो है उनके जो दिक्कत थी तो उनको जो है रिवाइज आंसर की के माध्यम से अभी उनको बताया गया है। ये सभी सेट के आंसर की दी गई है। अब इसी आंसर की के माध्यम से जो आपकी फाइनल लिस्ट है वो जो है लगी थी और इन्हीं बेसिस पर आपका जो है सिलेक्शन हुआ था। तो अभी इस आंसर की को रिवाइज करके नोटिस लगाया गया है जो कि हरियाणा पुलिस की थी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो दोस्तों ये एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी कि रिवाइज आंसर की हरियाणा पुलिस की आ चुकी है और साथ ही साथ आपका जो स्टाफ नर्स का जो डीवी है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है, उसका भी नोटिस जो है जारी कर दिया गया है। जो एसबीसी के तहत वैकेंसियाँ थी उनको जनरल कोटे के साथ भरा जाना है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।